सीखेंगे बहुभुजों के प्रकार। बहुभुज यानी पॉलीगॉन रेखाखंडों से बनी बंद आकृति है, जैसे तीन भुजाओं वाला त्रिभुज यानी ट्रायंगल, चार भुजाओं वाला चतुर्भुज यानी क्वाड्रिलेटरल आदि सभी बहुभुज है। क्या हम चार से अधिक भुजाओं से भी बहुभुज बना सकते हैं? वीडियो रोककर माचिस की तिलियों के प्रयोग से पाँच भुजाओं वाला, छह भुजाओं वाला या सात भुजाओं वाला बहुभुज बनाने का प्रयास कीजिए। क्या आप बहुभुज बना पाते हैं? हम बहुभुजों को उनकी भुजाओं की संख्या के आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं, जैसे तीन भुजाओं से बनने वाला बहुभुज त्रिभुज कहलाता है। इसका प्रयोग हम निर्माण कार्यों में, झंडे बनाने में, पिरामिड बनाने में देख सकते हैं। अगर बहुभुज में चार भुजाएँ हो तो उसे चतुर्भुज कहते हैं। चतुर्भुज अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जैसे वर्ग, आयत, समचतुर्भुज, समलंब इत्यादि। इनके बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा है। चतुर्भुजों की आकृतियाँ हम रुमाल, फर्श, किताब, ब्लैक बोर्ड, तारों की जाली और कई सारी वस्तुओं में देखते हैं। पाँच भुजाओं वाला बहुभुज को हम पंचभुज यानी पेंटागन कहते हैं। यह आकार हम फुटबॉल पर, डॉग हाउस, की चेन आदि में देखते हैं। यदि आपने भिंडी काटने के बाद कटे हुए भाग को देखा होगा तो आपको एक पंचभुज ज़रूर दिखाई दिया होगा। छह भुजाओं वाले बहुभुज को हम षड्भुज यानी हेक्सागोन कहते हैं। मधुमक्खी के छत्ते में इस आकार को देखा जा सकता है। इसी प्रकार नट और बोल्ट, फर्श इत्यादि के आकारों में षड्भुज देखा जा सकता है। क्या आप बता सकते हैं छीलने से पहले पेंसिल के छीलने वाले भाग का आकार कैसा होता है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, यह एक षड्भुज होता है। सात भुजाओं वाले बहुभुज को हम सप्तभुज यानी हेप्टागोन कहते हैं। इसी तरह यह सप्तभुज के कुछ आकार है। अगर हम आठ भुजाओं वाले बहुभुज की बात करें तो इसे हम अष्टभुज यानी ऑक्टेगॉन कहते हैं। रोड पर आपने यह चिन्ह अवश्य देखा होगा। क्या आप बता सकते हैं यह चिन्ह कितनी भुजाओं से बना है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। यह चिन्ह बना है आठ भुजाओं से, यानी कि यह एक अष्टभुज है। इसी तरह अष्टभुज के कुछ उदाहरण इस प्रकार है। बहुभुजों का वर्गीकरण एक और प्रकार से किया जा सकता है।
इस बहुभुज को देखिए, इसमें सभी भुजाओं की लंबाई समान है। इसी तरह सभी कोणों का माप भी बराबर है। एक बहुभुज जिसकी सभी भुजाएँ बराबर हो एवं सभी कोण बराबर हो, एक समबहुभुज यानी रेगुलर पॉलीगॉन कहलाता है। जैसे यह एक समषड्भुज है। अब अगर हम इस बहुभुज की भुजाओं को देखें तो हमें यह पता चलता है कि इसकी सभी भुजाएँ बराबर नहीं हैं। इसी तरह इस बहुभुज की सभी भुजाएँ बराबर है, लेकिन सभी कोण बराबर नहीं है। इसलिए ये दोनों भी समबहुभुज नहीं हैं। ऐसे बहुभुज विषम बहुभुज यानी इर्रेगुलर पॉलीगॉन कहलाते हैं, जैसे ये दोनों विषम षड्भुज है। ध्यान रहे, चतुर्भुज, पंचभुज, षड्भुज जैसे बहुभुज, समबहुभुज या विषम बहुभुज यानी इर्रेगुलर पॉलीगॉन हो सकते हैं। अब चलिए जानते हैं बहुभुज के विकर्णों यानी डायगोनल्स के बारे में। क्या आपको याद है विकर्ण किसे कहते हैं? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। अगर किन्हीं दो शीर्षों को जोड़ा जाए जो आसन्न यानी एडजेसेंट नहीं है तो बनने वाला रेखाखंड एक विकर्ण कहलाता है। जैसे चतुर्भुज में दो विकर्ण बनाए जा सकते हैं, लेकिन त्रिभुज में कोई भी विकर्ण बनाया नहीं जा सकता, यानी कि त्रिभुज में विकर्णों की संख्या शून्य है। पंचभुज की बात करें तो इसमें पाँच विकर्ण बनाए जा सकते हैं। इसी तरह षड्भुज में नौ और सप्तभुज में चौदह विकर्ण बनाए जा सकते हैं। किसी बहुभुज के विकर्णों की संख्या ज्ञात करने के लिए हम n गुणा n ऋण तीन बटे दो इस सूत्र का प्रयोग करते हैं, जहां n बहुभुज के भुजाओं की संख्या है। तो बताइए, अष्टभुज में विकर्णों की संख्या क्या होगी? वीडियो रोककर प्रयास कीजिए। आपने बिल्कुल सही जवाब प्राप्त किया, यह होगी 20। तो आज हमने सीखा बहुभुजों के प्रकार। अगले वीडियो में देखेंगे इन पर आधारित कुछ मजेदार उदाहरण।